हेलो फ्रेंड, मैं हूं नरेंद्र गौड़। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Guru Mantra A to Z. तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सोशल साइंस सामाजिक विज्ञान का पार्ट ट्वेंटी। इससे पहले नाइन्टी पार्ट अपलोड कर चुका हूं, जिन लोगों ने नहीं देखे वो हमारी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा दोस्तों, तो वहां से आप सभी सब्जेक्ट के वीडियो देख पाएंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले मैं आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए आपको वीडियो के नीचे कुछ इस तरह का रेड कलर का आइकन आ रहा होगा, उसे प्रेस करना है। उसके बाद दोस्तों वो कुछ इस तरह से दिखाई देने लगेगा। तो आपको ये बेल दिखाई दे रही है दोस्तों, उसे ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँ एमपी शिक्षक से रिलेटेड, उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो प्रथम बैठक कब हुई थी दोस्तों? 9 दिसंबर को उस उन्नीस सौ छियालीस को। सेकंड बैठक कब हुई थी? तो 11 दिसंबर को। और थर्ड जो मीटिंग हुई थी, बैठक हुई थी, वो कब हुई थी? 13 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? तो संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इनसे पहले जो संविधान सभा के अध्यक्ष थे स्थायी, वो कौन थे? तो वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि इससे पहले स्थायी अध्यक्ष थे। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो कि संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। संविधान सभा का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसने किया था? तो किसने किया था दोस्तों? एम एन रॉय राय ने संविधान सभा की औपचारिक रूप से प्रतिपादन किया था। भारत में संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो कैबिनेट मिशन योजना, जो कि उन्नीस सौ चालीस में आई थी, उसी के आधार पर संविधान सभा का गठन किया गया था। अगला है, संविधान के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किस व्यक्ति ने की थी? तो किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक ने सबसे पहले मांग की थी अठारह सौ पंचानवे में संविधान के गठन की। संविधान सभा में देसी रियासतों के कितने प्रतिनिधि थे? तो जो संविधान सभा की जो बैठक हुई थी उसमें देसी रियासतों के कितने प्रतिनिधि थे? सत्तर। संविधान सभा में किस देसी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो वो कौन थे? हैदराबाद के नवाब, जिन्होंने संविधान सभा की बैठक में प्रतिनिधित्व तो नहीं किया था। बी आर अंबेडकर कहाँ के संविधान सभा के निर्वाचित हुए? कहाँ से संविधान सभा में निर्वाचित हुए थे? बंगाल से।
भीमराव अंबेडकर। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? तो वो कौन थे दोस्तों? बी एन राव, जिन्हें संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया था। संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन कब हुआ था? तो कब हुआ था? 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन हुआ था। संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? तो किसने रखा था? जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्ताव रखा था प्रस्तावना का। संविधान सभा की रचना हेतु संविधान का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? तो स्वराज पार्टी ने 1924 में संविधान सभा की रचना हेतु संविधान का विचार सर्वप्रथम स्वराज पार्टी ने 1924 में रखा था। संविधान सभा में भारत के संविधान को कब स्वीकृत किया गया था? तो कब किया गया था दोस्तों? 26 नवंबर 1946 को संविधान सभा में संविधान को स्वीकृत किया गया था। संविधान को बनाने में कितना समय लगा था? संविधान को बनाने में कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, जो कि संविधान को बनाने में लगा समय था। संविधान में कितने अनुच्छेद हैं दोस्तों? तो कितने हैं दोस्तों? 444 जब उसे बनाया गया था दोस्तों, अभी बढ़ चुके हैं। संविधान में कितने अध्याय हैं? तो ये 22 अध्याय हैं संविधान के अंदर। भारतीय सभा में कितनी अनुसूचियां हैं? तो भारतीय संविधान की सभा में कितनी अनुसूचियां हैं? तो दोस्तों इसमें कितनी सूचियां हैं? बारह। संविधान सभा का चुनाव किस आधार पर हुआ? तो वर्गीय मताधिकार पर संविधान सभा का चुनाव किया गया था दोस्तों। तो दोस्तों ये थे आज के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। आगे की भी मैं ये सीरीज कंटिन्यू रखूँगा और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद भी आया होगा दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूँ अब तक आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा और शेयर भी कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों, क्योंकि आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर प्रत्येक दिन एमपी शिक्षक से रिलेटेड सभी सब्जेक्ट्स के वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।